पंजाब दे विच पर चार कर रहे इसाई पादरियां दे वलों जड़ा कुरूसेट शब्द वर्तिया जानदा है वड़े पदर ते वर्तिया जा रहा है ओ इसाई तरम दे विच वर्तन ते पूरी मनाही है इस दी जानकारी देती है पोप दे नुमाइन द्याने जड़े के जथेदार साहिब नू आके मिलेने सच्रियकाल जी खास रिपोर्ट दे विच थोड़ा सब्द स्वागत है मैं हर शरनकौर पंजाब दे विच कुछ फर्जी पास्टरां दी वज़ा करके इसाई ते सिकतरम दे विच जड़ी बेप्रोस की दी दरार आई हुई है उसनू करन दे लिए कैथोलिक चर्च दे नुमायन दे आने शिरी अकालतक्त साहिब दे जथेदार सिंग साहिब ग्यानी रगबीर सिंग दे नाल मुलाकात कीती ए नुमायन दे इंटर फेथ डारेक्टर जॉन गरेवाल दी अगवाई दे वेच गुरु की नगरी अमरित सर पहुं पहलों आते गल कीती गई है पहला है पंजाब दे विच इसाई मत्त दा तरम परवर्तन दूसरा इंटर डायलोग ते और वाले समय दे विच शांती ते खुशाली दे नाल किमें दोमें पाई चारे काम कार देने ए तीसरा पहलू है हुन श्रियकाल तक साहिब दे वल्लों इस चिठी दा जवाब रोम दे वेटकन सिटी नूँ पेज जाए जाएवेगा जित्थे इसाई पाई चारे दे पोप रहन दे हान जड़ी जथे दार साहिब दो चिठी दित्ती गई है उस ते विच पोप दे वल्लों किहा गया कि रोमन कैथलिक्स चर्च दे विच क्रूस सेड़ दी वर्तो करण वाले कथित इसाई पादरियां दे खिलाफ सक्त कारवाई करण दी मांग किती जावेगी उना दे खिलाफ कानूनी कारवाई दी बाकाईदा मांग किती जावेगी मीटिंग दो बाद फादर जॉन गरेवाल ते परम पाल सिंग ने किहा के दोवे तर इना पंजाब दे विच पैदा हुए अखोती पादरियाने पादती हैं। तेस मुलाकात दे विच पाख रहे क्रूसेड वाले मसले तो इलावा कॉन्वेंट स्कूलां दे विच सिख बच्चेयां दे कडेल हों दा मसला वी विचारया गया है। इसी सिख पंथ दे नाल खड़े हां ए इसाई पाई चरे दे जड़ा वफद आया सी उना दे वलो के हा गया है। जिस तरीके दे नाल इसाई मत दा परचार कीता जा रहा है। इसाई पाई चरे दे वफद दी अतिश्री अकालतक्त साहिब दे जथेदार साहिब दी जड़ी मिटिंग होई है। इना सारे दे मूत एक वड़ीच पेड़ा है क्योंकि वफद वेटिकन सिटी दे वलो नुमाएंदे दे तौर दे आया सी। वो क्रूसेड दी जड़ी इमेज है वो खट भी करती और एक वारी उन्हाने हुकम नामा जारी करता के साड़ेच अग्येवी कदी भी एक क्रूसेड नहीं होएगा। दे तरम यूद नहीं होएगा। और ओस्तों बाद एहजार साल हो चुके है। अज भी कदी ये शब्द दा कैतलिक चर्च दे वेट इस्तमाल नहीं होया। जलंदर डाइसिस वल्लो रोमन कैथलिक चर्च जड़ा पोप फ्रांसिस मान जोग दे वैटेकन वल्लो उन्हां दे भ्हाफते के चिठी जड़ी काल तक सावाल लाई है कि असी अपने सारे मसले ऑन टेबल हाल करांगे। ते नाल दी नाल अगे तों मी जिठे के लोड़ पवेगी ते मोड़े नाल मोड़ा जोड़ के जड़ा हो मसलियां दी हाल कर दांगे। ते जड़े लोग अगलाउन दी कुशिश का रहे ने कुरू सेड़ बर गे शब्दवर्त के जहां फोर्च फुली जड़े लोगा नू जड़े आफ कनवर्शन का रहे ने उन्हां मसलियां नू बचार के इनाने क्लीर कट किया है कैसी सेखपंथ दे नाल खड़े यां ते जड़े नाल मिलके विख दे विच जिनने मी कोई मसलियां के उननों जड़ा है वो मिल बैठके हल की सांजे रूप दे विच डीजीवी पंजाबनों में मिलेया जाओगा प्लीस परशाशन में जरता जाओगा कि ए जड़े बंदे ने इना दा इसाईयत दे नालत कोई सबा पूरा मामलावी थों दास दन्या दरसल इसाई तरम दी पालना करन दावा कारन वाले कुछ नमे उबर रहे डेरे क्रू सेड़ दे सरलेखे एठ समागम करवा रहे ने इना डेरे आंद विश्वास फेलोन सिखा प्रती नफरदा प्रक दावा करन ती पाई चारक सांज नू इसाई मतनू मननवाले लोक ने जा फिर इसाई तरमनू तारन कर रहे ने होर तरमा दे विच्वा रहे ने ओ एस गालनू समझन दी पूरी कोशिश करन के जेड़े लोक का दे पिछे ओ लग रहे ने ओ असल दे विच इसाई परचारक नहीं हैं असली इसाई परचारक थवा बाद MP वजो चुने जानवाले अमरित पाल सिंग वी जदों अपनी तरंपर चार लहर पंजाब देविच चिला रहे सान ओदो उना ने वी इना शिरारती लोकां दे खिलाफ जिड़ा है गया अपनी एक लडाई विड़ी सी गी अपना एक ब्यान जारी किता सी उस्तों बाद दों पाई चार लहें देविच टेंशन वी खड़ी हो गई सी ओस वक्त वी साई पाई चरेदाएक वफद आकेश्रिय कालतक्त साहेब दिजधिदार दिनाल मिलके गया सी तानवाद